Harak singh rawat, जिनको लेकर इस वक्त उत्तराखंड की राजनीति में चर्चा, हमारे साथ जुड़े हुए हैं। हरक, हरक सिंह रावत जी, स्वागत है आपका TV9 Bharatvarsh में। आपसे पहला प्रश्न मेरा यही है कि BJP ने पार्टी से आपको निकाला क्यों है?
अब ये तो BJP के लोग जाने, वो भले ही आज अपना चेहरा छिपाने के लिए, अपने गलत निर्णय को सही साबित करने के लिए कुछ भी कहते रहे, लेकिन ये बिल्कुल सच है कि कल प्रहलाद जोशी जी ने मुझे बुलाया था, मैं दिल्ली आया था और मैं दिल्ली देर से पहुंचा हूं और मैंने आज प्रहलाद जोशी जी से मिलता, अमित शाह जी से मिलने का समय लेता, आज उनसे मिलता, लेकिन तभी इन्होंने ये समाचार चला दिया, क्योंकि सोशल मीडिया में जो मनगढ़ंत फर्जी समाचार चल रहा था कि मैं कांग्रेस सम्मिलित हो सकता हूं, मैं सोनिया गांधी से मिलने गया, एकदम सौ प्रतिशत झूठ था। मैंने अमित शाह जी से वायदा किया था, उन्होंने मुझसे कहा था भाई तुम्हारी मेरी दोस्ती है, ये दोस्ती अंतिम सांस तक रहनी चाहिए। मैं बड़ा घुटन भरी जिंदगी जी रहा था, लेकिन इसके बावजूद भी उस वायदे को पूरा करने के लिए मैं भारतीय जनता पार्टी में बना रहना चाहता था।
नहीं तो आपकी अगर
लेकिन आज मेरा ये बोझ बहुत हल्का हो गया है और मैं सोचता हूं कि उत्तराखंड के लिए कोई अच्छा होना होगा बिना
आपकी अगर अमित शाह जी से इतनी स्पष्ट बात हुई है, हरक सिंह जी, आपकी अगर अमित शाह से इतनी स्पष्ट बात हुई है तो फिर ये गड़बड़ कैसे हो गई?
जी।
कि ऐसा क्या हुआ कि छह साल के लिए आपको पार्टी से सस्पेंड कर दिया गया?
अब वही तो मैं इसलिए कि विनाश काले विपरीत विधि नहीं, बिल्कुल मैं बिल्कुल नहीं मालूम है, मैं आज बता रहा हूं, मैं मैं आज आपके माध्यम से, सारे चैनलों के माध्यम से बोल रहा हूं इस बात को, बिल्कुल मनगढ़ंत है, मुझको कुछ जानकारी नहीं थी।
नहीं, कुछ तो आपको पता ही होगा, कुछ तो अंदाजा होगा।
मैं तो आराम से दिल्ली आया, मेरी कोई कांग्रेस में सम्मिलित होने की दूर दूर तक कोई चर्चा नहीं थी, कोई बात नहीं थी। यह सिर्फ आ, मुझे लगता है कि भगवान ने इनको ऐसी बुद्धि दे दी, ईश्वर इनको ऐसी बुद्धि दी, क्योंकि इनका विनाश होना है उत्तराखंड की देवभूमि में, देवभूमि से इनका विनाश होना है, इनके उल्टे दिन आ गए और इसलिए इनसे इतनी बड़ी गलती हो गई है। मैं, मैं मानता हूं कि इनकी सरकार नहीं आ रही थी उत्तराखंड में, लेकिन इसके बावजूद भी हरक सिंह रावत, ये जरूरी थोड़ी कि हर चीज जीतने के,
नहीं तो ऐसा आप क्यों कह रहे हैं? ऐसी क्या वजह है? आप बार-बार ये कह रहे हैं कि, कि इनका बुरा समय आ गया है, पार्टी जो है उसका खराब समय आ गया है। क्या आप ये मान के चल रहे हैं कि BJP सत्ता से जा रही है?
इनका बुरा समय आ गया, घमंड जब कोई भी बिल्कुल दो सौ परसेंट जा रही है, पहले भी जा रही थी, अब तो पहले हंड्रेड परसेंट जा रही थी, अगर हंड्रेड परसेंट से भी ऊपर कोई परसेंट होता तो मैं मैथमेटिक्स का विद्यार्थी रहा हूं इंटर तक। और उत्तराखंड के लोगों को मैं इतना समझता हूं, मैं एक सिपाही का बेटा रहा हूं, मैं उत्तराखंड में सेवेंटी सेवन से जो है स्टूडेंट पॉलिटिक्स से पॉलिटिक्स कर रहा हूं, समाज सेवा कर रहा हूं, उत्तराखंड के लोगों को इतना नजदीक से समझता हूं।
नहीं तो हम तो यही जानना चाहते हैं। नहीं, आपने जो बातें की हैं और लंबे समय से हम उत्तराखंड की राजनीति में आपको सक्रिय देखते रहे हैं, आपने कांग्रेस में भी लंबी पारी खेली है, आप भाजपा के भी साथ आए, लेकिन ऐसी क्या बात होगी, ऐसा क्या जानते हैं आप जिससे हलचल मच सकती है?
मैंने मैं
अगर आप बता दे तो विस्फोट हो जाए उत्तराखंड की राजनीति में। हम भी ये जानना चाहते हैं कि ऐसी क्या आपके दिल में बात दबी है जो आप कह नहीं पा रहे हैं या शेयर नहीं कह पा रहे हैं।
नहीं, उत्तराखंड की राजनीति में नहीं होगा, पूरे देश की राजनीति में हो जाएगा। ये लोग जो अपने को, ये जो लोग अपने आप को बहुत पाक साफ समझते हैं, इन इनके घर खुद कांच के हैं।
नहीं, कौन लोग हरक सिंह जी, कौन लोग?
ये जो जो, जो जिन लोगों ने आज मुझे निकाला है, ये जो लोग सोचते हैं, और नहीं पूरी पार्टी अब जो निर्णय ले रहे हैं, जो ऐसे गलत निर्णय ले रहे हैं, मजबूर कर रहे हैं किसी को जबरदस्ती इस तरह धक्का, और फिर कह रहे साहब वो तो टिकट मांग रहे थे, परिवारवाद नहीं।
पूरी पार्टी तो खराब नहीं हो सकती ना, पूरी पार्टी तो खराब नहीं हो सकती। हम्म
अरे तो परिवारवाद की बात कर रहे हो तुमने, तुमने जो है पिछली बार यशपाल आर्य जी, संजीव आर्य को नहीं टिकट दिया क्या? मुन्ना चौहान उसको नहीं दिया? राजनाथ सिंह जी, आज राजनाथ सिंह जी और उनका पंकज नहीं है क्या? और कहां तुम्हारे सिद्धांत है? किन सिद्धांतों की बात करते हो?
नहीं तो अरे उत्तराखंड की जनता, हरक सिंह जी, उत्तराखंड की जनता जानना चाहेगी, जानना चाहेगी कि क्या हुआ और ऐसा क्या जानते हैं आप जिससे पार्टी जो है आपको अलग कर रही है, इतना रिस्क ले रही है।
ढकोसला करते हो सिद्धांतों की बात। मैं इसलिए कह रहा हूं ये उत्तराखंड के हितैषी नहीं है। ये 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 इनके इनके इन
अगर आप कोई विस्फोटक बात जानते हैं और फिर भी आपको पार्टी बाहर निकाल रही है, ये तो बात पच नहीं रही है ना, अगर कोई ऐसी बात आप जानते हो।
मैं इसलिए कह रहा हूं कि इनका देखिए कुछ चीजें ऐसी है ना, मैं बहुत आ, कुछ मामलों में आ, इस वायदा का पक्का हूं, लेकिन मैं आज सिर्फ इतना कह रहा हूं कि इनकी विपरीत बुद्धि बुद्धि आई इनको, इनसे बड़ी गलती हो गई। अपनी गलती को छिपाने के लिए अब ये मुझ पे आरोप लगाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन अभी शुरू हुई है, गेम शुरू हुआ है।
लेकिन लेकिन हरक सिंह जी देखिए, आपकी बात अपनी जगह है, लेकिन चुनाव सिर पर हैं और ऐसे में लोग पाला बदलते हैं, ये कोई नई बात नहीं है। उत्तराखंड में तो ये अक्सर होता है, तो क्यों ना यह समझा जाए कि हरक सिंह रावत जी चुनाव को देखते हुए दबाव बना रहे थे, काम नहीं बना तो पार्टी छोड़ रहे हैं।
मैंने नहीं बदला पाला, मैंने नहीं बदला पाला, मैं कोई मैं क्या दबाव बना रहा था? ये ये झूठा आरोप लगा रहे, क्या दबाव बना रहा था? मैं तो कह रहा मैं नहीं लड़ूंगा चुनाव, मुझे पार्टी के लिए काम करने दो। मैंने तो कहा था, मैं तो आप मीडिया में पिछले एक साल से मेरे बयानों अगर आप देखेंगे तो मैंने कहा था मैं चुनाव नहीं लड़ना चाहता हूं। मैं नौ बार मंत्री रह चुका हूं UP में, सत्ताईस साल की उम्र में वो कल्याण सिंह के साथ मंत्री हो गया, मायावती के साथ रहा हूं। उत्तराखंड में जो चार जिले बने हैं, उधम सिंह नगर, बागेश्वर, चंपावत, रुद्रप्रयाग, मेरी कलम से बने, मैंने मायावती से ऐसे कागज में बनवाए थे।
नहीं तो फिर भी आप खुलकर यह बात नहीं कह रहे हैं कि क्या गड़बड़ हो गई, राज्य के नेताओं ने गड़बड़ की, आला कमान से बात नहीं बनी, क्योंकि अगर आप इतने अनुभवी नेता हैं, आपको कोई लालसा नहीं है पद की, आपको विधायक पद की कोई लालसा नहीं है, तो फिर ऐसा क्या हुआ कि इतने त्यागी होने के बाद भी आपको BJP ने त्याग दिया?
आज उत्तरा, मैं इसलिए कह रहा हूं इनको कोई नहीं, बिल्कुल नहीं है। मैं मैं आज आज आपको कह रहा हूं, मुझको जो है कोई लालसा नहीं थी। आप पिछले एक साल से मेरे बयान देख लो ना, मैंने कहा कि मैं लड़ना नहीं चाहता हूं चुनाव, लेकिन अगर पार्टी लड़ाएगी मैं कार्यकर्ता हूं, पार्टी का आदेश का पालन करूंगा, लेकिन मेरे दिल की इच्छा नहीं है। मैंने नड्डा जी से कहा, अमित शाह जी से कहा, प्रहलाद जोशी से कहा, प्रदेश में धामी से कहा, मदन कौशिक से, मैं, मैंने कहा मैं नहीं लड़ना चाहता हूं चुनाव।
तो उनकी तरफ से आपको क्या आश्वासन दिया गया? उनकी तरफ से कोई भरोसा तो दिया गया होगा ना आपको?
नहीं, उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने कहा नहीं आपको चुनाव लड़ना है। मैंने कहा जी अगर आप कह कहां से लड़ोगे, मैंने कहा जहां से आप लड़ाना चाहो।
मतलब ये कह रहे हैं आप कि अमित शाह ने, नड्डा जी ने आपको कहा कि चुनाव लड़ना है,
मैंने ये भी नहीं, हाँ उन्होंने कहा मुझसे कि चुनाव लड़ना, मैंने कहा नहीं, मैं अगर आप लड़ाना चाहते हो मेरी इच्छा नहीं है, क्योंकि अब जो आदमी उत्तर प्रदेश में मंत्री रहा हो, पिछले इतने सालों से मंत्री रहा हो, अब रोज एक ही काम में ठीक नहीं। मैंने कहा मुझे कोई भी पार्टी का काम दे दो आप,
तो क्या Harak सिंह रावत इस बार चुनाव लड़ रहे हैं?
मैं पार्टी के लिए एक कार्यकर्ता के रूप में काम करने के लिए तैयार हूं।
अब तो यह स्थिति हो गई, अब क्या Harak singh rawat चुनाव लड़ रहे हैं? और लड़ रहे हैं तो किस पार्टी से लड़ रहे हैं?
अभी मुझे नहीं मालूम, अभी मुझे देखिए, मैं अगर अब सम्मिलित होऊंगा तो कांग्रेस में सम्मिलित होऊंगा, क्योंकि उत्तराखंड में कांग्रेस सरकार आ रही है, पूर्ण बहुमत की सरकार आ रही है। लेकिन अगर परिस्थितियां नहीं बनेंगी तो मैं कांग्रेस के लिए काम करूंगा, सम्मिलित नहीं होऊंगा लेकिन काम करूंगा।
तो किसी से बात तो कर रहे होंगे आप कांग्रेस में, पुराने आप कांग्रेसी हैं, भूतपूर्व कांग्रेसी हैं, आपकी तो बात हो रही होगी।
और मेरे को बहुत शौक नहीं है चुनाव लड़ने का।
हरीश रावत जी भी हैं, उन्होंने आपका स्वागत भी किया कि भाई घर का सुबह का भूला शाम को लाएगा तो हम स्वागत करेंगे।
हाँ नहीं नहीं, हरीश भाई बड़े नेता हमारे प्रदेश के, बड़े भाई हैं मेरे, गोदियाल जी मेरे छोटे भाई हैं, प्रीतम सिंह जी, सबसे मेरे बहुत मधुर संबंध है। वो लोग लगातार मुझसे अप्रोच कर रहे थे, लेकिन मैंने उनसे कहा नहीं भाई मैं कोई निर्णय नहीं ले रहा हूं, लेकिन अब अब मैं निर्णय लूंगा,
देखिए, मैं एक बड़ा सिंपल और स्पष्ट सवाल पूछना चाहता हूं आपसे और मैं चाहता हूं कि आप उसका उत्तर दें। अब जो हुआ है उसके बाद आप BJP के संगठन के तमाम बड़े लोगों से बात करेंगे या नहीं करेंगे, या फिर अब आप कांग्रेस से बात करेंगे?
बिल, बिल्कुल बिल्कुल नहीं करूंगा। अब भाजपा के लिए रास्ता बिल्कुल बंद है, मैं बिल्कुल नहीं करूंगा। मैं कांग्रेस से बात कर सकता हूं, कांग्रेस में सम्मिलित हो सकता हूं, लेकिन भाजपा में वापसी के नहीं करूंगा।
कर सकता हूं या करेंगे?
अभी मैंने कोई बात नहीं की, मैं कहूं, मैं, मैं कह रहा हूं ना, आप इतनी देर से आपसे कह रहा हूं कि मेरी कोई बात अब तक नहीं हुई थी सम्मिलित होने की, सिर्फ सोशल मीडिया में फर्जी समाचार चला था और उसके आधार पर भाजपा ने एक जल्दबाजी में निर्णय ले लिया।
करेंगे। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमसे बातचीत करने के लिए। Harak singh rawat, बहुत अहम बातें उन्होंने कही। एक तरफ उन्होंने कहा कि BJP जा रही है, कांग्रेस आ रही है। जो दूसरी बड़ी बात उन्होंने कही कि मुझे मालूम नहीं, मुझे तो चुनाव लड़ने का आदेश था, मुझे अब पार्टी से निकालने का आदेश दिया जा रहा है। तीसरी जो बड़ी बात कही Harak singh rawat ने, वो ये कही कि कांग्रेस के नेताओं से उनकी बात होती रही है और अब वो कांग्रेस से बात करेंगे, ये भी उन्होंने कहा है। अगर कांग्रेस की तरफ से ऑफर आता है तो उस पर वो बात करेंगे, लेकिन साथ ही उन्होंने कहा कि अब BJP से या BJP के संगठन या नेताओं से मेरी कोई बात नहीं होगी। तो ये देखिए, बड़ी खबर है उत्तराखंड की राजनीति से जुड़ी एक्सक्लूसिव TV9 Bharatvarsh से बातचीत करते हुए यह बात ताल ठोक कर कही है Harak singh rawat ने कि अब कांग्रेस से बात करूंगा, BJP से नहीं। यानी कांग्रेस जाने की, कांग्रेस की, जा, की तरफ जाने को तैयार हैं। हरक सिंह ने कहा कि हमें नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम कि क्या हुआ, किसने बीच में खेल किया, क्योंकि मेरी पार्टी के शीर्ष नेतृत्व से बात थी और मुझे वो चुनाव लड़ाना चाहते थे, लेकिन अब यह आदेश आया है तो विनाश काले विपरीत बुद्धि, BJP से बात नहीं करनी। अब BJP सत्ता से बाहर जा रही है, कांग्रेस की सरकार आएगी, कांग्रेस के नेताओं से मैं बात करूंगा, कांग्रेस के नेताओं से मैं संपर्क में रहा हूं, उन्होंने पहले भी मुझे ऑफर किया है, लेकिन अभी तक मैंने निर्णय नहीं लिया है, लेकिन अब लूंगा, अब करूंगा। तो देखिए ये बातें, बड़ी बातें Harak singh rawat ने अभी हमसे बातचीत में हमारे सवालों का जवाब देते हुए उन्होंने कहा, और यह भी कहा कि मैं अगर कोई बात कह दूं तो विस्फोट हो सकता है उत्तराखंड और देश की राजनीति में। इतनी बड़ी जानकारी है मेरे पास। हालांकि हमने बार बार पूछा कि ऐसा क्या जानते हैं आप, ऐसा क्या कहना चाहते हैं, तो वो बात उन्होंने नहीं कही, लेकिन दावा जरूर किया कि मेरे पास ऐसी जानकारी है जो अपने आप में BJP के लिए काल साबित हो सकती है। उत्तराखंड से BJP की सरकार गिर रही है, जा रही है, कांग्रेस की वापसी होगी, कांग्रेस के नेताओं से अब मैं बात करूंगा। पहले बात होती रही है लेकिन मैंने उस पर राय नहीं बनाई, मेरे बारे में झूठ फैलाया गया। तो ये तमाम बातें, ये तमाम बातें Harak singh rawat ने अभी TV9 Bharatvarsh से बातचीत करते हुए कहा है। बड़ी जानकारी उत्तराखंड की राजनीति से जुड़ी हुई।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।